हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.
नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का StudyIQ IAS Hindi में। मेरा नाम है Atul Jain. Thailand में एक प्रकार का राजनैतिक भूकंप आ गया है। Thailand की राजनीति वैसे भी कोई बहुत ज्यादा स्थायी राजनीति नहीं मानी जाती, बहुत ज्यादा स्थिरता वहां की राजनीति में नहीं देखी जाती। सरकारों का गिरना, बदलना, सेना की दखलंदाजी, न्यायपालिका की दखलंदाजी वहां पर बहुत ही आम बात है। अगर आप वहां की राजनीति को फॉलो करें तो आपको यह पता चलेगा। लेकिन अभी एक घटना हो गई है जिसने वहां की तकरीबन एक साल से जो शांतिपूर्ण तरीके से वहां की राजनीति चल रही थी उसमें एक बार फिर से भूकंप ला दिया है और वहां की सुप्रीम कोर्ट ने प्रधानमंत्री को बर्खास्त करने की घोषणा कर दी है। अब यह घोषणा किस लिए की गई है, ऐसा क्यों किया है कोर्ट ने, वो कारण आप जानेंगे तो आप लोग चौंक जाएंगे। तो ये सारी चीजें वहां पे क्या हुआ है एग्जैक्टली, अब क्या होगा आगे, ये सारी चीजें मैं आपको अगले पांच मिनट में बता दूंगा। लेकिन उसके पहले आपको बता दूं कि भाई हमारा P2I बैच जो है, जो उनतीस उन्नीस तारीख से माफ कीजिएगा शुरू हो रहा है, उस पर लगने वाली सेल भैया का लास्ट डे है। कल कल स्वतंत्रता दिवस भी है, तो भाई इस सेल का कल जो है आखिरी दिन है। आ, अभी इस सेल के तहत आप इस कोर्स को AJLIVE कोड लगाकर मात्र तेईस हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए में प्राप्त कर सकते हैं। याद रखिएगा तेईस हजार नौ सौ निन्यानवे में आपको यह मिल सकता है। तो इसमें आपको रोज तीन घंटे की live class, mentorship, daily practice questions, pre और मेंस के मेंस के क्वेश्चंस का रोजाना समाधान, प्री और मेंस दोनों की टेस्ट सीरीज आपको मिलेगी और साथ के साथ आपको जो है अट्ठारह किताबें आपके घर पे, साथ में सिलेक्शन बॉक्स। और अगर आप प्री क्वालिफाई करते हैं तो आपकी पूरी फीस रिफंड हो जाएगी और साथ के साथ आपको जो है हम दिल्ली बुलाएंगे, जहां पर आपका रहना, खाना, पढ़ना आपकी मेंस की तैयारी के लिए पूरी तरह से निःशुल्क होगा। तो आज ही इस बैच से जुड़ जाइए। कल इस सेल का लास्ट डे है, कल के बाद ये सत्ताईस नौ सौ निन्यानवे का हो जाएगा अगर आपको दो हज़ार पच्चीस में परीक्षा देनी है। अगर आपको उसके बाद परीक्षा देनी है दो हज़ार छब्बीस या सत्ताईस में, तो जो हमारा लॉन्ग टर्म बैच है वो इक्कीस तारीख से शुरू हो रहा है, जिसमें पहले एक साल आपको हम बेसिक पढ़ाते हैं और उसके अगले एक साल आपको एडवांस लेवल पढ़ाया जाता है। ठीक है, तो ये वाला बैच जो है इसमें भी अभी आपको AJLIVE कोड के साथ आपको ये तीस हजार का मिल जाएगा। इस बैच की कीमत अभी होगी केवल तीस हजार रुपए, आमतौर पर यह तैंतीस हजार का होता है, तो तीस हजार का आपको यह बैच मिल जाएगा। दो हज़ार छब्बीस और सत्ताईस दोनों अटेम्प्ट्स की आपको यह पूरी तैयारी कराएगा, तो आप इससे भी जुड़ सकते हैं AJLIVE कोड लगा के। इसकी भी कीमत जो कम है वो केवल पंद्रह अगस्त तक ही है। तो याद रखिएगा, इन दोनों में से किसी भी बैच से आप तुरंत जुड़ सकते हैं और अपनी तैयारी को एक सही आकार दे सकते हैं। चलिए अब आते हैं भाई Thailand के मुद्दे पर कि Thailand में एक्चुअली हुआ क्या है। तो Thailand के जो प्रधानमंत्री थे, थोड़ा मुश्किल से नाम होते हैं, जिसका जिनका नाम था श्रेथा थाविसिन, ठीक है, श्रेथा थाविसिन साहब जो थे ये Thailand के प्रधानमंत्री थे, ठीक है। और करीब करीब एक साल हुआ है, अभी ज्यादा टाइम नहीं हुआ इनको प्रधानमंत्री बने हुए, तकरीबन एक साल पहले ये Thailand के प्रधानमंत्री बने थे। उसके पहले भी हमने देखा कि भाई किस तरह से चुनावों में वहां पे गड़बड़ी हुई, कोई दूसरी पार्टी जीती, उस पार्टी को सत्ता नहीं दी गई, फिर कुल मिला के सेना ने गठबंधन इत्यादि बना के इनको प्रधानमंत्री बना दिया। और ये भी जो है बहुत बड़े बिजनेसमैन थे, जिसको हम कहते हैं रियल एस्टेट, यानी कि संपत्ति के बहुत बड़े टाइकून माने जाते हैं ये, वहां पर संपत्ति टाइकून माने जाते हैं, बहुत बड़े एक मतलब रियल एस्टेट के एक बहुत ही धनी व्यक्ति हैं ये, ये वहां के प्रधानमंत्री थे। तो अब क्या हुआ है, वहां की जो संवैधानिक कोर्ट है, संवैधानिक कोर्ट क्या होती है कि कई देशों में इस प्रकार का प्रावधान है जिनमें से फ्रांस भी एक है। तो यहां पर क्या होता है कि संवैधानिक मामले सुनने के लिए एक अलग न्यायालय होता है। आम जो आपराधिक मामले होते हैं वो सुनने के लिए अलग न्यायालय होता है, संवैधानिक मामले सुनने के लिए अलग न्यायालय होता है। यह मांग भारत में भी की जा रही है काफी समय से, सुप्रीम कोर्ट इत्यादि का बोझ कम करने के लिए, लेकिन हमारे यहां भी स्वीकार नहीं हुई है। तो वहां का जो संवैधानिक न्यायालय है, उस संवैधानिक न्यायालय ने यह निर्णय दिया है कि श्रेथा थाविसिन साहब को उनके पद से हटा दिया जाए, इनको अयोग्य घोषित कर दिया गया है, इनको अयोग्य घोषित कर दिया है संवैधानिक कोर्ट ने। और कोर्ट ने क्या, इन पर आरोप क्या था? इन पर आरोप था संवैधानिक नैतिकता के उल्लंघन का आरोप इन पर लगाया गया कि इनका जो कंडक्ट था, इनका जो आचरण था वो नैतिकता के विरुद्ध था, यह आरोप इन पर लगाया गया। और ऐसा आरोप इन पर क्यों लगाया गया? क्योंकि इन्होंने एक ऐसे व्यक्ति को मंत्री नियुक्त कर दिया थाविसिन साहब ने, जिसका नाम था पिचित चुएनबन। पिचित चुएनबन नाम के एक वकील हैं, इनको थाविसिन साहब ने क्या किया, मंत्री नियुक्त कर दिया। और चुएनबन जो है वो एक बार 2008 में, कभी 15-16 साल पहले, रिश्वत देने के मामले में जेल जा चुके हैं। इन पर रिश्वत देने के लिए इनको जेल हुई है, हालांकि सिद्ध नहीं हुआ था, कुछ दिनों जेल में रहे, उसके बाद छूट गए। तो एक ऐसे व्यक्ति जिनका चरित्र, जिनका आचरण जो है वो संदेह के घेरे में है, पिचित चुएनबन का, जिनको रिश्वत देने के मामले में जेल भेजा गया था, वो भी किसी कोर्ट को, किसी न्यायालय को रिश्वत देने के मामले में इनको जेल भेजा गया था। ऐसे व्यक्ति को थाविसिन साहब ने क्या किया, मंत्री बना दिया। और जब से इनको मंत्री बनाया गया तब से इस बात पर लेकर विवाद चल रहा था, और इस विवाद के बाद यह मामला संवैधानिक न्यायालय में पहुंचा और संवैधानिक न्याय, संवैधानिक न्यायालय ने इस मामले को, इस आचरण को जो है अनैतिक आचरण ठहराया, संविधान के खिलाफ ठहराया, और इस आधार पे थाविसिन को अयोग्य घोषित कर दिया कि वो देश के प्रधानमंत्री रहने के लायक नहीं है और उनको तत्काल प्रभाव से पद से हटा दिया। ठीक है, तो अभी के लिए ऐसा किया गया है। अभी वहां के जो उप प्रधानमंत्री हैं उन्हें कार्यवाहक प्रधानमंत्री नियुक्त किया गया है।
और जो सत्तारूढ़ पार्टी है उसी में से अब संसद जो है वो किसी को नया प्रधानमंत्री चुनेगी। तो भाई एक प्रकार की राजनीतिक अस्थिरता वहां पर आ गई है। लेकिन जैसा मैंने आपको शुरुआत में भी बताया कि अगर आप Thailand की राजनीति को देखें तो वहां पर राजनीतिक अस्थिरता कोई नई बात नहीं है। आप देखेंगे कि पिछले काफी समय से वहां पर एक राजनीति राजनीति में एक तो नेता नेतागण जो होते हैं वो तो होते ही हैं राजनीति का हिस्सा, साथ के साथ सेना सेना भी वहां की राजनीति में बहुत ज्यादा दखल अंदाजी करती है, और तीसरा पक्ष इसका होता है कोर्ट, न्यायपालिका। वहां की न्यायपालिका जो है, इन तीनों के बीच हमेशा एक रस्साकशी, एक गहमा गहमी चलती रहती है। और आमतौर पे ये जो है, ये जो एक ट्रायंगल वहां पर बना हुआ है जो वहां की सत्ता को चलाने का प्रयास करता है, इस ट्रायंगल के कारण वहां पर राजनीतिक अस्थिरता का माहौल आमतौर पर बना रहता है। कोई भी ऐसी स्थिर स्थिति वहां पर हो नहीं पाती और वहां पर जो है अब इस मामले में एक बार फिर से यह प्रक्रिया सामने स्थापित हुई है। जैसे अभी कुछ दिनों पहले की बात है, वहां के इलेक्शन में जिस पार्टी को सबसे ज्यादा सीट मिली थी, मूव फॉरवर्ड पार्टी, एक पार्टी है उसका नाम है मूव फॉरवर्ड पार्टी, कोर्ट ने इस पार्टी को ही बैन कर दिया था, इस पूरी पार्टी पर ही प्रतिबंध लगा दिया गया। इसके अलावा जब चुनाव हुए, चुनाव में जो व्यक्ति प्रधानमंत्री बनने के लिए सबसे ज्यादा योग्य थे, जिनको सबसे ज्यादा समर्थन मिला था, उनको भी जो है प्रधानमंत्री वहां पर नहीं बनने दिया गया सेना के, क्योंकि वो पक्षधर नहीं थे, सेना जो है वो उनको पसंद नहीं करती थी। तो इस प्रकार की प्रक्रिया जो है वो Thailand में आम नहीं है, राजनीतिक अस्थिरता वहां पर आमतौर पर रहती है। लेकिन यह कहा जाता है कि कहा जा सकता है कि पिछले लगभग साल भर से थोड़ी शांति थी वहां पर, ऐसा लग रहा था कि राजनीतिक स्थिरता आती हुई नजर आ रही है, लेकिन अब जो है संवैधानिक कोर्ट के इस जजमेंट के बाद एक बार फिर से राजनीतिक तौर पे वहां पे अस्थिरता आएगी, इसमें कोई संदेह नहीं है। इसमें आगे जो भी होगा वो सबसे पहले आपको मैं एक बार फिर से बताऊंगा। अभी के लिए इतना ही। जाते जाते एक बार फिर बता दूं, कल 15 अगस्त है और कल हमारी सेल का लास्ट डे है। तो अगर आप 2026-27 में एग्जाम दे रहे हैं तो लॉन्ग टर्म बैच जो है हमारा, आप इससे जुड़िए तीस हजार रुपए में AJLIVE कोड लगा के। और अगर आप 2025 में परीक्षा देने वाले हैं तो आप जो है हमारे प्रतिज्ञा 2.0 बैच से जुड़िए। केवल कल तक सेल चल रही है, उसके बाद सेल नहीं होगी। इस चर्चा से जुड़ने के लिए आप सभी का बहुत-बहुत धन्यवाद।
हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.